Hello friends, welcome to JCCB exam info. JCCB exam info में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जो जो स्टूडेंट नर्सिंग प्रतियोगिता परीक्षा, नर्सिंग एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, जो कि हर साल JCECEB द्वारा कंडक्ट किया जाता है, जो जो स्टूडेंट अगर चाहते हैं फॉर्म भरना तो वो लोग के लिए एक खुशखबरी है। उसका जो फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होने वाला है, तो जो जो स्टूडेंट भरने वाले हैं आपके दोस्त, रिलेटिव्स, भाई बहन, वो लोग को शेयर कर दीजिए ये वीडियो। वो लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल है ये वीडियो, तो फटाफट शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप में, उन लोग को बता दीजिए कि आ गया है नर्सिंग का, वो लोग फॉर्म भरेंगे ताकि जितना भी कॉलेज है नर्सिंग का वहाँ पे एडमिशन हो सके A N M, G N M ये सब कोर्सेज में। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग डिटेल में देखेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, साथ ही जी एन एम का, ए एन एम का, सबका अलग अलग क्या क्या सिलेबस रहेगा, एग्जामिनेशन कैसे होता है, सारा कुछ डिटेल में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। डॉक्यूमेंट्स किस लेवल का रहेगा, और अगर डिटेल में आपका कुछ डाउट क्लियर करना चाहते हैं तो प्रीवियस ईयर का जितना भी वीडियो बना हुआ है प्लेलिस्ट में separate A N M G N M का, वहाँ पे आप देख सकते हैं। वहाँ पे सेपरेट आपको रिजल्ट का मिल जाएगा A N M G N M का, साथ ही कितना कटअप गया था, कौन कौन सा कॉलेज में कितना सीट है, कैटेगरी वाइज सारा कुछ आपको वहाँ पे मिल जाएगा, कितना रैंक लाने से आपका एडमिशन हो जाएगा सरकारी में, ये सब सारा कुछ अगर डाउट है तो आप वहाँ पे देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके A N M G N M channel का, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा A N M G N M प्रवेश प्रतियोगिता का, एडमिशन का, नर्सिंग का, तो वहाँ से भी आप दो तीन वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको एक आइडिया हो जाएगा और उस हिसाब से आप इस साल फॉर्म भर सकते हैं और तैयारी अपना अच्छे से कर सकते हैं और एडमिशन भी आप ले सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, नर्सिंग प्रतियोगिता परीक्षा यहाँ पे दिया हुआ है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन से आयोजित जो है संबंधित विस्तृत सूचना। उप सचिव स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग रांची के पत्र संख्या के आलोक में दिया हुआ है कि सरकारी जीएनएम स्कूलों के जीएनएम तथा सरकारी एएनएम ट्रेनिंग सेंटरों के एएनएम पाठ्यक्रमों में नामांकन हेतु इच्छुक महिला आवेदकों से एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, ये जो है केवल महिला आवेदकों के लिए है जो भारत के नागरिक होने के साथ साथ झारखंड का जो है स्थानीय निवासी की श्रेणी में आते हो, लोकल रेसिडेंट या परमानेंट रेसिडेंट। साथ ही यहाँ पे देख सकते हैं कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग के ज्ञापांक सर्वदलीय बैठक और निम्न अर्हता धारित करते हैं, ऑनलाइन आवेदन पत्र पर आमंत्रित किया जाता है। प्रशिक्षण की अवधि क्या होगा ट्रेनिंग का, एएनएम पाठ्यक्रम के लिए दो वर्ष और जीएनएम के लिए तीन वर्ष रहेगा। शैक्षणिक योग्यता का बारे में यहाँ देखेंगे कि कौन कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एएनएम के लिए। तो मिनिमम एज जो है न्यूनतम आयु कितना रखा गया है, सत्रह साल, ऑन और बिफोर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक या उससे पहले, December of the year in which admission sought, जब एडमिशन आपका ले लिया जाएगा। The maximum age for admission shall be thirty five years, पैंतीस साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। The minimum education requirement shall be ten plus two in arts, जैसे कि mathematics, physics, chemistry, biology, biotechnology, economics, political science, history, geography, business studies, accountancy, home science, sociology, psychology, philosophy and English core, English elective और साइंस और health care science, vocational stream only pass out from recognised board. ये सब पास आउट स्टूडेंट जो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Student shall be medically fit होना चाहिए। Student qualified in ten plus two arts और science examination conducted by National Institute of Open School, जो एन आई एस होता है वहाँ से पास हुए हैं अगर टेन प्लस टू, वो लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं anm के लिए। gnm का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर हम लोग देखेंगे तो minimum and maximum age for admission will be सत्रह एंड पैंतीस years. There is no age bar for ANM L H V. Minimum education क्या होने जा रहा है, टेन प्लस टू क्लास पास होना चाहिए, preferably science, P C B group, physics, chemistry, biology and English with aggregate of forty percent marks. Next यहाँ पे अगर देखेंगे तो ten plus two in arts, mathematics, biotechnology, economics, political science, history, geography, business studies, accountancy, home science, sociology, psychology and philosophy and English core, English elective और साइंस और health care science, vocational stream only passing out from recognised board under A I S S C, C B S E board, I C S E board, S S C board, H S S C board, other equivalent board with forty percent marks यहाँ पे आपका आना चाहिए। नेक्स्ट है ten plus two vocational ANM under C B S E board और other equivalent board from the school and recognised by Indian Nursing Council with चालीस percent marks. Registered as ANM with State Nursing Registration Counselling से रजिस्टर होना चाहिए। Student shall be medically fit होना चाहिए। Student qualified in ten plus two arts और science examination of health care science vocational stream only conducted by National Institute of Open School with forty percent marks. तो ये सब में अगर है कोई आपके पास एलिजिबिलिटी या डिग्री तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं इस कोर्स में। नेक्स्ट देखेंगे आवासीय अर्हता, जो यहाँ पे रेसिडेंशियल या डोमिसाइल है। तो झारखंड राज्य के स्थानीय निवासी या स्थानीय निवासी की श्रेणी में आने वाले आवेदक ही न, जो नर्सिंग पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए पात्र समझे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ झारखंड सरकार के कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग की ज्ञापन संख्या 18 अप्रैल 2016 में स्थानीय निवासी को परिभाषित किया गया है। सुलभ प्रसंग हेतु उक्त अधिसूचना की प्रति वेबसाइट के होम पेज पर एक्ट एंड सर्कुलर कॉलम में देखा जा सकता है, या फिर आप आई बटन से डिटेल में वहाँ पे देख सकते हैं। वहाँ पे आपको सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट से रिलेटेड किस तरह का होना चाहिए, क्या फॉर्मेट होना चाहिए, सीओ लेवल, अंचल अधिकारी, अनुमंडल पदाधिकारी, SDO level, sub divisional officer, उपायुक्त जो है डिप्टी कमिश्नर डीसी लेवल के द्वारा स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र की मूल प्रति नामांकन के समय साक्षात्कार के समय प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा, तब जाके आपका जो है एडमिशन कंफर्म होगा, नहीं तो आपका जो है एडमिशन रद्द कर दिया जाएगा। तो उसके पहले आप सारा डॉक्यूमेंट बना लें और ये सब कोई भी एक अधिकारी से होना चाहिए, सीओ लेवल, एसडीओ लेवल या फिर डीसी लेवल का। अब कैसे अप्लाई करना है तो आवेदन पत्र की उपलब्धता जो होगा, JCECEB जो साइट है dot Jharkhand dot G O V dot in के होम पेज पर click here for all online application submission J C C B twenty twenty one या नीचे में भी लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे भी डायरेक्ट क्लिक करके जा सकते हैं और वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ पे आपको मिल जाएगा nursing entrance competitive examination twenty twenty one link पर क्लिक करना है और जो जो इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है दिशा निर्देशों का पालन करते हुए तीन नवंबर 2021 से दिनांक 15 नवंबर 2021 तक ऑनलाइन आवेदन पत्र भर सकते हैं। याद रखिएगा डेट तीन नवंबर से 15 नवंबर के बीच। उसके बाद आवेदन पत्र जो फिल करिएगा उसमें प्रविष्टियों में यदि कोई संशोधन की आवश्यकता हो तो दिनांक 16 नवंबर से 17 नवंबर तक संशोधन कर सकते हैं। डेट यहाँ पे याद रखिए। अगर किसी में कैटेगरी में, नाम में, परसेंटेज में, किसी में भी कोई भी डाउट हो गया है, फादर्स नेम, मदर्स नेम या कैंडिडेट्स नेम में थोड़ा सा भी स्पेलिंग मिस्टेक हो गया तो आप जो सुधार करना चाहते हैं तो 16 नवंबर से 17 नवंबर तक जो है उसको एडिट कर सकते हैं। आवेदन की प्रविष्टियों में संशोधन करने की जो ये लास्ट चांस रहेगा आपका। ऑनलाइन आवेदन करते समय पासपोर्ट साइज़ का अपना रंगीन फोटोग्राफ जिसमें चेहरे के साथ साथ जो है आपका दोनों कान स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए तथा संपादित मतलब एडिटेड नहीं होना चाहिए, एडिट किया हुआ नहीं होना चाहिए। हस्ताक्षर और बाएं हाथ के अंगूठे का निशान तैयार रखना होगा और दिए गए निर्देशों का पालन करते हुए अपलोड करना होगा। कितना केबी का क्या लगेगा और कैसे अप्लाई करना है वो भी आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप मैं बना दूंगा, तो वहाँ से वीडियो आप देख सकते हैं। या फिर प्लेलिस्ट सेपरेट इसका बना हुआ रहेगा नर्सिंग एंट्रांस कंप्यूटर एग्जामिनेशन का 2021 का, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। परीक्षा केंद्र परीक्षा की तिथि के बारे में बात करेंगे तो देखिए nursing entrance competitive examination 2021 will be conducted in online examination centre at Ranchi, Bokaro, Dhanbad, Dumka, Hazaribagh, Daltonganj, Jamshedpur and Chaibasa. इतना जगह में रांची, बोकारो, धनबाद तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ जगह में जो है यहाँ पे एग्ज़ाम लिया जाएगा online. Board can allot examination centre other than the preferences made by the candidate. अगर कोई स्टूडेंट अगर एग्जामिनेशन सेंटर चूज करते हैं, कोई मान लीजिए रांची या बोकारो या फिर धनबाद चूज किया, लेकिन बोर्ड अगर चाहेगा तो आपको दूसरा जिला में भी भेज सकता है, यही यहाँ पे लिखा हुआ है। और नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे, यह परीक्षा निर्धारित ऑनलाइन परीक्षा केंद्रों पर नवंबर माह में सीबीटी मोड में आयोजित की जाएगी। नवंबर माह में मतलब जस्ट फॉर्म भराएगा और मतलब टाइम बहुत ही कम है। परीक्षा केंद्र एवं अन्य संबंधित सूचना के लिए आप चैनल से जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाला JCECEB nursing से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस नहीं होगा। जैसे कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना होगा, एग्ज़ाम किस पैटर्न में होगा, कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, काउंसलिंग कैसे होता है, काउंसलिंग कब से होगा, कितना फ़ी लगता है, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको आने वाला वीडियो में मिलेगा। तो चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों को शेयर कर दीजिए जो जो नर्सिंग का फॉर्म भरना चाहते हैं वो लोग को। परीक्षा शुल्क देखेंगे तो आवेदकों को परीक्षा शुल्क पेटीएम गेटवे के माध्यम से ऑनलाइन जो है credit card, debit card, net banking, UPI के माध्यम से साढ़े चार सौ रुपया जमा करना होगा, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, मतलब आपको लौटाया नहीं जाएगा। दिव्यांग आवेदकों को आवेदन शुल्क जो है देय नहीं होगा। जो जो फिजिकल हैंडीकैप है वो लोग को कोई भी यहाँ पे पैसा नहीं लगेगा। याद रखिएगा, डेबिट कार्ड से अगर पेमेंट कीजिएगा तो आपका जो है वो रुपये होना चाहिए, वीज़ा से पेमेंट नहीं लेगा, ठीक है। परीक्षा का स्तर लेवल देखेंगे प्रकार, तो परीक्षा ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, डेढ़ सौ अंकों का होगा। अंग्रेजी इंटरमीडिएट स्तर तीस अंकों की एवं भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान तथा गणित मैट्रिक स्तर प्रत्येक तीस अंकों की होगी। सभी विषयों अंग्रेजी को छोड़कर के प्रश्न पत्र अंग्रेजी एवं हिंदी दोनों में उपलब्ध रहेगा, ठीक है। मतलब इंग्लिश वाला को छोड़कर जो जो अलग रहेगा वो सब आपका दोनों लैंग्वेज में रहेगा, बाइलिंगुअल रहेगा। मेधा सूची जो है मेरिट लिस्ट का निर्माण विभिन्न विषयों में प्राप्तांक के आधार पर किया जाएगा। दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों के अगर मान लीजिए प्राप्तांक समान होने की स्थिति में जीव विज्ञान में अधिक अंक प्राप्त करने वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। जीव विज्ञान में भी समान अंक रहने पर रसायन विज्ञान में अधिक अंक वाले को जो है प्राथमिकता दिया जाएगा। जीव विज्ञान और रसायन विज्ञान में समान अंक रहने की स्थिति में भौतिक विज्ञान में अधिक अंक पाने वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान एवं भौतिक विज्ञान में समान रह गया तो अंग्रेजी में अधिक अंक पाने वाले को प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद भी अगर मान लीजिए अंक समान रह गया तो पहले जन्म तिथि वाले अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। यह भी स्थिति समान होने पर उनके जो नाम है उन उसके अनुसार प्रथम अंग्रेजी अक्षरों के वर्ण अनुसार वो जो है उनको सी एम एल रैंक बना दिया जाएगा या उसको आगे रखा जाएगा, ठीक है। तो इतना तो नहीं चांस है कि इतना मैच कर जाएगा, मुश्किल से दो मैच करेगा। यदि परीक्षा एक से अधिक बैठक या बैच में आयोजित की जाती है तो सामान्यीकरण प्रतिक्रिया पर स्कोरिंग की जाएगी, मतलब नॉर्मलाइजेशन हो जाता है। जैसे ग्रुप डी का होता है, railway N T P C S S C exam में होता है, M T S, G D, C H S L, ये सब जो एग्ज़ाम होता है एक दिन में नहीं होता है। उसी तरह मान लीजिए एग्ज़ाम अगर दो दिन में हुआ है, बैठक एक से अधिक बैठक में, तो उसको नॉर्मलाइज करके जो रिजल्ट निकाला जाएगा। आरक्षण अगर देखेंगे रिजर्वेशन, तो सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस, अत्यंत पिछड़ा वर्ग B C one, B C two, उसके बाद एस सी एस टी, आदिम जनजाति, शारीरिक रूप से दिव्यांग पी एच जो है फिजिकल हैंडीकैप, बाकी सब अभ्यर्थियों के लिए राज्य सरकार द्वारा जारी अद्यतन आरक्षण नीति प्रभावी होगा, ठीक है। उसके बाद अन्य आवश्यक सूचनाएं A N M, G N M पाठ्यक्रमों की संस्थावार कोटिवार सीटों की विस्तृत विवरणी एवं प्रमाण पत्रों के प्रारूप एवं अधिसूचना की वेबसाइट जो है आप डाउनलोड कॉलम से देख सकते हैं, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, या फिर आई बटन से आप वहाँ पे देख सकते हैं।
अभ्यर्थियों को शैक्षणिक एवं अन्य अर्हताओं के आलोक में साक्षात्कार के समय जो काउंसलिंग होगा उस टाइम anm एवं gnm दोनों पाठ्यक्रमों में से एक पाठ्यक्रम का चयन करने का विकल्प दिया जाएगा। साक्षात्कार एवं सीटों की संस्थावार जो है सीट देखने के लिए आप वहाँ पे साइट में जा सकते हैं, J C C B dot Jharkhand dot G O V dot in के संपर्क में बने रहें। वहाँ पे आपको जैसे रिलीज़ किया जाएगा चैनल में सबसे पहले आपको आएगा। तो चैनल से जुड़े रहने के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको JCECEB और anm gnm से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, keep supporting, keep.